Hello and welcome to our YouTube channel Rubal Solutions. In this video, I will tell you about the computer memory units. ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चंस है क्वेश्चन है। जब भी हम नेट यूज़ करते हैं तो हमें पता नहीं होता हमने क्या यूज़ करा है, हमारा डाटा कैसे ख़त्म हो गया। ये एक कॉमन क्वेश्चन है सबका कि मैंने तो यूज़ ही नहीं किया, ये यूज़ कैसे हो गया। तो हमें ये पता होना ज़रूरी है कि जो डेटा खर्च होता है वो के बीज़, एम बीज़, जी बीज़ के रूप में होता है। तो सबसे पहले हम ये पढ़ते हैं कि ये यूनिट्स हैं क्या। Memory unit is the amount of data that can be stored in the storage unit. This storage capacity is expressed in term of bytes. मतलब मेमोरी यूनिट वो है कि कितना डेटा हमारे स्टोर हो सकता है। जैसे हम आजकल एक्सटर्नल मेमोरी चिप लेते हैं तो हम कहते हैं ना thirty two G B, twelve G B, ऐसे आजकल जी बीज़ में बात करते हैं। तो वो जी बी है क्या, अभी हमें पता चलेगा। वो एक यूनिट है जि कि कितना डेटा उसमें स्टोर हो सकता है और ये किस में होता है, बाइट्स में होता है। बट बाइट्स तक कहाँ तक पहुँचे वो हम अभी बताएंगे। जैसे कि रुपये से रुपये, अगर हम रुपीस लिखते हैं तो उससे पहले क्या आते हैं, पैसे। पैसे, उससे पहले और भी कई चीज़ें आती थी जो हमारे, हम नहीं, हमारे पुराने ज़माने के लोग जानते हैं। चलो अब हम शुरू करते हैं कंप्यूटर मेमोरी यूनिट्स के बारे में जानने के लिए। सबसे पहला आता है बिट, जिसको बोलते हैं बाइनरी डिजिट, जो कि होता है ज़ीरो एंड वन। उसके बाद आता है निबल। निबल क्या होता है, ये चार बिट का बना होता है। क्या बिट का बना होता है, चार बिट का। उसके बाद आता है बाइट। उसके बाद आता है byte. A group of eight bits is called bytes. आपने देखा एट बिट का एक बाइट होता है। A byte is the smallest unit which can represent a data item और करेक्टर। उसके बाद आता है word. The length of the computer word is called word size और word length. It may be as small as eight bits और may be as long as ninety six bits. Bits पता चल गया ना आपको, ज़ीरो और वन। निबल क्या होता है, फोर बिट्स। बाइट्स क्या होता है, एट बिट्स। वर्ड क्या होता है, एट बिट से लेके नाइन्टी सिक्स बिट तक। Computer stores the information in the form of computer words. अब आ गया KB, kilobyte. एक KB में कितना होता है, one zero two four bytes. One MB में कितना होता है, one zero two four K B.
One G B is equal to gigabyte is equal to one zero two four M B, one terabyte is equal to one zero two four G B, petabyte is equal to one zero two four T B. अब मैं यहाँ पर ये समझाऊंगी, जैसे कि अभी हम एक गाना लेते हैं, अगर हम वीडियो डाउनलोड करते हैं तो वो कम से कम फाइव एम बी से लेके टेन एम बी के बीच में होती है। अगर हम या ज़्यादा भी होती है, पंद्रह, बीस, सोलह, चालीस एम बी ऐसे होती है। तो एम बी आप समझ सकते हैं, वन एम बी कितना है, one zero two four K B. अगर पचास एम बी है तो उसको फिफ्टी से मल्टीप्लाई कर लो। ऐसे करके हमारा डेटा ख़त्म होता है। जित जब हम कुछ देख रहे होते हैं, यूट्यूब पे कुछ देख रहे होते हैं या कोई ऐप में या हॉटस्टार में, वूट में कोई भी चीज़ देख रहे होते हैं, तो हमारे ये के बीज़, एम बीज़, जी बीज़ खर्च होते हैं। I hope this is a this is a valuable video and you are liking it, and this will help you to analyze, analyze your storage, your data, how it is being used. And thank you so much for all the videos, all the subscribers, all the likers. Thank you. Love, love.